यह कहानी है एक office की एक office की और उसकी employees की एक बार एक office में जितने भी employees सुबह सुबह जब office आते हैं अपने cabin में तो उनकी desk के उपर एक letter पड़ा होता है एक letter रखा हुआ होता है और उस letter में लिखा था कि वो इंसान इस company का वो employee जिसकी वज़े से आपकी promotion नहीं हो रही थी या जिसकी वज़े से आप आगे नहीं भढ़ पा रहे थे उसकी death हो गई वो मर गया है और अब अगर आप आखरी बार उस employee की शगल देखना चाहते हैं तो यह address है यहाँ पर अगले एक गहंटे में पहुच आई है जैसे ही उस address पे गए तो महाँ पर एक coffin पड़ा हुआ था coffin होता है उसको जब लोगों ने दूर से देखा तो एक तरफ तो सबको दुख हो रहा था बुरा लग रहा था कि यार यह नहीं होना चाहता और दूसरी तरफ से उनको थोड़ी बहुत खुशी भी हो रही थी कि चलो अच्छा है मेरी रास्ते का जो सबसे बड़ा पत्थर था वो हट गया लेकिन फिर एक एक करके जैसे ही वो लोग उस coffin के पास गए और जा करके उन्होंने उस employee की शकल देखी उस coffin के अंदर तो उन्हें खुद पे शरम आने लगी क्योंकि उस coffin में कोई नहीं था सिर्फ एक शीशा था एक mirror था जिसमें उनकी खुद की शकल दिख रही थी हम सब भी तो यही करते हैं अपनी life में कि सारा blame उठा करके किसी situation पर डाल दिया किसी और इंसान पर डाल दिया सब जगे डाल दिया सिवाए एक इंसान के खुद पे